और जब ये युवा चमपारन से बिहार चमपारन जो की गांधी जी के सत्यक रहे की भूमी है वहां से चलकर जब ये दिल्ली पहुँचे हमें भी मालूम चला कि 1100 किलोमेटर लंबी यात्रा करके ये बच्चे वहां से पहुँचे हैं जो पिछले दो साल से गुहार लगा र हमें बेरोजगारी नहीं चाहिए हमें समाज में इज़्जत चाहिए क्योंकि जब ये वापिस गाउ में जाते हैं तो इनको जूटा सेनिक कहा जाता है प्रतारना की जाती है कि तुम तो जूट बोल रहे थे तो इस शर्म से ये लोग तकलीफ खांगर सरकार से गुहार लगाते लगाते ठख गए तो इन्होंने चमपा रन से 1100 किलोमेटर की यात्रा शुरू की पैदल यात्रा सलाम करते हैं इनकी यात्रा को इनके जजबे को कि ये सरकार के साथ लोहा ले रहे हैं लड़ाई लड़ रहे हैं हमें जब बालूम चला हमारे नेता को जन्नाएक राहुल गांदी जी को पता चला तो उन्ने कहा कि ये तो बहुत गलत कर रहे हैं मोधी सरकार हमारे युवाओं के साथ हमारी सेना के साथ तो उन्ने इन बच्चों को बिलाया उन बच्चों की पीड़ा सुनी उनके पैरेंट्स थे उनसे बात सुनी मालूम चला 64 बच्चे जो भरती हो चुके थे सेना में जोइनिंग लेटर का इंतजार कर रहे थे और सरकार से गुहार लगा लगा कर परिशान हो गए थे और देश सेवा के सपने को तूटने से दुखी थे आहत थे तो 64 बच्चों ने इस दोरान सोईसाइड किये इन 64 बच्चों के सोईसाइड का जिम्मेदार कौन सवाल पूछते हैं मोधी सरकार से कि क्या ऐसी मजबूरी थी कि आपने अगनी पत स्कीम लागू की जब अगनी पत स्कीम आप लागू कर रहे थे इन बच्चों को उसके अंदर समयोज़ित करना चाहिए था लेकिन नहीं किया आपको इन जो भी आप स्कीम लाते हैं प्रोस्पेक्टिव आगे के आने वाले समय से लाते हैं पाइलेट प्रोजेक्ट करके लाते हैं ना आपने पाइलेट प्रोजेक्ट किया देश की सेना को दोका दिया देश के युवाओं को दोका दिया देश की सेना को इसलिए दोका दिया कि उनको मालूम ही नहीं था कि किस तरह से अगनीवीर या अगनीपत स्कीम आ रही है और महत चार साल के लिए उनको देश के सेनिक बनाया जाएगा और उसके बाद उनको बेरोजगार कर दिया जाएगा देश के युवाओं के सबने को तोड़ने का काम किया कम से कम आप जो पहले से भरतिया ना उसकी गई थी उन भरतियों को तो पूरा करते जब आपने उनकी भरतियों की सभी प्रक्रिया को पूरा कर दिया था, तो इनको जॉइनिंग करा सकते थे, जॉइनिंग करानी जरूरी थी, लेकिन आपने जॉइनिंग नहीं थी, आपने एक तुखलकी फर्मान जारी गिया, आगनीपत सकीम का, और उसके तहत, डेर्ड देश की सुरक्षा और सेना का नुकसान तो अलग हुआ हमने एक RTI के जरीए सरकार से डेटा वांगा कि 2022 में कितने लोगों ने भर्तियां देखी और 2023 में कितने लोगों ने भर्तियां देखी यह चौका देने वाला डेटा है यह RTI जिसका जवाब Ministry of Defence ने दिया है उन्होंने बताया है कि 2022 इसमें जो डेटा है यह 2022 से लेके और 2023 मार्च के बीच का है 34 लाख युवाओं ने भर्ति देखी लेकिन 2023-2024 के अंदर यह संख्या सिर्फ घटकर 10 लाख रह जाती है तो इसका मतलब कहीं न कहीं यह अगनिपत स्कीम और अगनिवीर जो इसके तहत भर्ति गए जा रहे हैं यह देश के युवाओं को पसंद नहीं है देश के युवाओं के लिए सही नहीं है देश की सेनाओं के लिए सही नहीं है 34 लाख युवा जो 2022-2022 में देश की सेना में आना चाहते थे उनकी संख्या घटकर दो सरफ 10 लाख रह गई 24 लाख युवा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुमिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए जूस ट्विटी फॉर